ये गाइस कैसे हो आप? जी हाँ गाइस, नेक्स्ट वीडियो में आप सभी का स्वागत है। लेके आया हूँ यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जिसके अंदर आज मैं बनाऊंगा कि octagonal prism कैसे बनाते हैं, ठीक है। सो प्लीज़ गाइस, एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, बार बार करता हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखो, प्रॉपरली सब चीज़ें मैंने एक्सप्लेन किया है, उसी का प्रोडक्ट जो है ये जो मैंने यहाँ पे परफेक्शनली बनाया है, ये आपको भी बनाना आ सकता है। तो चलिए फिर विदाउट किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। हे दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, आपने थंबनेल पे सही पकड़ा है, सही पढ़ा है। आज अपन देखेंगे octagonal prism, ठीक है। तो उसके लिए जो कुछ भी स्टेप्स मैं यहाँ पे बताऊंगा वो स्टेप्स आपको याद करने हैं, उसको रिपीटेशन घर पे करके देखना है, उसके बाद ही आप इसको बना सकते हो। सबसे इजी तरीका बताऊंगा आज, और please I request you video को पूरा देखो। तो चलिए फिर octagonal prism बनाने के लिए आपको तो पहले चाहिए एक ऑक्टागन चाहिए आपको पहली बात तो, उसके बाद ही ये प्रिज्म बन सकता है। तो मैंने आपके लिए ये how to draw octagon का एक वीडियो बनाया था प्रीवियसली, वो वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको एक आइडिया मिलेगा कि ऑक्टागन कैसे ड्रॉ करते हैं, उसके बाद ही आप इसको बना सकते हो। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको step by step पूरा कंस्ट्रक्शन यहाँ पे बताता हूँ। चलिए फिर शुरू करते हैं गाइस। इसके अंदर सबसे बड़ी स्टेप क्या होती है कि एक तो आपको पहले ऑक्टागन बनाना होता है। कोई भी पॉलीगॉन पूछा जाए, octagon, hexagon, pentagon, pentagonal prism, उसके लिए आपको पहली चीज़ तो ये करनी होती है कि आपको एक रॉ एक पेंटागन एक लेफ्ट हैंड साइड पे बना लेना चाहिए एग्जाम के अंदर, उसके ऊपर ही पूरा का पूरा आपका जो कंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पे बनेगा। तो उसके बाद क्या करोगे, एक अगर आपने बना लिया पेंटागन ऑक्टागन, जो यहाँ पे अपन octagonal prism देख ले, इसलिए यहाँ पे ऑक्टागन बनाया है, तो उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो ऑक्टागन है इसको एक ब्रैकेट के अंदर बंद करना है, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, ब्रैकेट के अंदर बंद करना मतलब ये जो उसका आउटर मोस्ट जो पार्ट है, ठीक है, उसको एक ब्रैकेट बनाना है और इस ब्रैकेट को प्रॉपरली नेमिंग करके ही आपको क्या करना है गाइस, आगे बढ़ना है। तो चलिए फिर आपको डायरेक्टली मैं ब्रैकेट करके दिखाता हूँ कि ये कैसे दिखेगा। लीजिए मैंने यहाँ पे ब्रैकेट बना दिया है गाइस, देख लीजिए आप, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ब्रैकेट बनाने के बाद क्या करना है आपको, ईच एंड एवरी ब्रैकेट के अंदर, ठीक है, मैं इसको प्रॉपरली क्यूब नहीं बोल सकता, इसको प्रॉपर, प्रॉपरली मैं रेक्टेंगल नहीं बोल सकता, बस है कि इसको एज अ ब्रैकेट बोल के मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। Because इसका कोई भी साइड सेम नहीं रहेगा, अगर क्यूब है सब साइड सेम नहीं बोल सकते, और दोनों, दोनों जो साइड है इन फ्रंट ऑफ साइड है, वो भी आप इसको you know that type of similarity नहीं दिखा सकते, इसलिए मैं इसको एक ब्रैकेट ही बोलूंगा, ठीक है। ब्रैकेट ही यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के लिए सही रहेगा। तो चलिए फिर ब्रैकेट बनाने के बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे नेमिंग दिया ईच एंड एवरी कॉर्नर पे। सो ब्रैकेट है तो चार कॉर्नर रहेंगे, तो देख लीजिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे मैंने फोर कॉर्नर को नेमिंग कर दिया है। और हाँ, जहां जहां ब्रैकेट का एक पार्ट, एक साइड, चार ब्रैकेट के चार साइड का एक जो पार्ट है, जहां जहां ऑक्टागन का बेस वहाँ पे आया है, उसको मैंने अल्फ़ाबेटिकली उसको you know naming किया है। समझो यहाँ पे एक और चार के बीच में क्या नेमिंग किया है गाइस, ए बी नेम किया है। एक और दो के बीच में क्या आ रहा है मेरा, देख लीजिए डी और एफ आया है। तीन, दो और तीन के बीच में क्या आ रहा है गाइस मेरा जी और एच आ रहा है। और तीन और चार के बीच में मेरा क्या आ रहा है, सी और ई आ रहा है, ठीक है। <coughs> सो, सबसे बड़ी बात होती है गाइस कि इसको नेमिंग प्रॉपरली करो, because naming के ऊपर ही पूरा का पूरा जो आपका कंस्ट्रक्शन है। एनी प्रिज्म आप बनाओगे, ऑक्टागन ले रहा हो तो ऑक्टागन बना सकते हो, जो कुछ भी आप प्रिज्म बनाओगे, हेक्सागोनल प्रिज्म, पेंटागोनल प्रिज्म, अगर आपको प्रिज्म बनाना है तो नेमिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, उसको आपको अच्छे से विदाउट कंफ्यूजन ही उसको बनाना है। तो चलिए फिर नेक्स्ट स्टेप आपको दिखाता हूँ क्या करना है, इसके बाद क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए फिर आपको मैं नेक्स्ट स्टेप की ओर ले चलता हूँ। आपको गाइस नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है देख लीजिए, मैंने यहाँ पे एक, एक आपको हॉरिजॉन्टल लाइन बना लेना है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है आपको, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपको हॉरिजॉन्टल लाइन बना लेना है। उसके बाद आपको ये थ्री डी में बनाना है तो आपको पता है आपको प्रोटेक्टर लगेगा, आपको क्या चाहिए थर्टी थर्टी दोनों साइड से एंगल लगेगा। उसके बाद एक बीच में नाइन्टी वाला एंगल आएगा, उसके ऊपर मैं ये जो प्रिज्म है उसका कंस्ट्रक्शन यहाँ पे करूँ के आपको दिखाऊंगा। तो चलिए प्रोटेक्टर रखने के बाद कहाँ से एंगल लेना है, आ, मतलब बंदे कंफ्यूज होते हैं, स्टूडेंट मेरे कंफ्यूज होते हैं, तो मैं बताता हूँ गाइज, यहाँ से शुरू करना है पहले राइट हैंड साइड वाला, तो यहाँ से शुरू करोगे तो यहाँ पे लेना है आपको थर्टी, बराबर है। उसके बाद बीच में चाहिए नाइन्टी वाला, तो नाइन्टी की ओर जाऊंगा मैं और वहाँ पे एक नाइन्टी का मार्क करके लूँगा। उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में जब मैं जाऊंगा तो counting guys left hand side से लेना है आपको। जब राइट हैंड साइड देख रहा था तो काउंटिंग राइट से लिए देख लिए जीरो टेन ट्वेंटी थर्टी। अभी लेफ्ट हैंड साइड से करूंगा तो मुझे क्या चाहिए, मार्किंग लेफ्ट हैंड साइड से चालू होगा जीरो टेन ट्वेंटी और यहाँ पे हो गया गाइज आपका थर्टी। तो आपको ये जो है तीन, यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया पॉइंट आपको मिलेगा, तो ये तीन पॉइंट से आपको जाता हुआ एक you know line खींचना है। तो चलिए मैं डायरेक्टली आपको बताऊँ तो लाइन, लाइन खींच के वो कैसे दिखेगा। ये लीजिए, लाइन खींचने के बाद थोड़ा जूम करके देखो, ऐसे दिखेगा आपको। आपको जितना हो सके, जितना हो सके, जितना आपका शीट है उतना लाइन खींच के लेना। मैं देख लीजिए मेरा बड़ा शीट है तो मैंने लाइन बड़ा खींच लिया। आपके हिसाब से आपके पास जितना जगह है, ठीक है, उतना आप लाइन खींच लो। उसके पहले क्या आएगा, क्वेश्चन आएगा। देख लीजिए, आपने मेरे क्वेश्चन पे एक अज्यूम किया है, जो साइज है octagonal prism का उसका क्या है फोर्टी एम एम उसका साइड है, और एच क्या है जो अपने को हाइट लेना पड़ेगा, वो हाइट मैंने लिया है शीट के हिसाब से सेवेंटी लिया है। तो एग्जाम के अंदर आपको कोई कुछ भी दे सकते हैं, हाइट कम ज़्यादा हो सकती है, हाइट के यूनिट में कम ज़्यादा आपको कम ज़्यादा बढ़त आपको दिखाई देगी। तो चार है मतलब क्या लेना है आपको, फोर सेंटीमीटर लेना है प्रीवियस वाला, और सेवन है तो मतलब क्या लेना है आपको, सेवन, सेवन सेंटीमीटर का हाइट यहाँ पे लेना है। तो चलिए फिर नेक्स्ट क्या करना है मैं आपको यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा। तो चलिए फिर चालू करते हैं नेक्स्ट थिंग।
पहले स्केल का यूज़ किया, फिर अभी डी का यूज़ किया एंगल लेने के लिए अभी करने वाला हूँ मैं ये कंपास का यूज़, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको खाली आप ध्यान से देखना। अभी मुझे क्या करना है गाइज, इसको ये जो पॉइंट है one one four one two three four जो दिया है कॉर्नर, और A B C D E F G H जो दिया है उसको इसके ऊपर आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है कि आपको बेल्ट डिसाइड करना पड़ेगा, कहाँ से शुरुआत होगी। तो शुरुआत करते हैं अपन वन से। तो मैं ये क्या लिख लूँगा यहाँ पे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने वाला हूँ, प्लीज़ ये स्टेप स्किप मत करिएगा, ठीक है। यहीं पे ही पूरा का पूरा आपका प्रिज्म बनेगा। तो मैं आपको यहाँ पे लेता हूँ ओरिजिन वन, यहाँ से चालू होने वाला है। सो जो कोई भी अभी डिस्टेंस लूंगा कंपास के अंदर वो वन से लेके वन से लेके ही आएगा, ठीक है। फिर जो ये ऐसा घूम जाएगा, बराबर है, ये ऐसा घूमने के बाद ये पूरा का पूरा थ्री डी के अंदर आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो चलिए फिर वन लिया है ओरिजिन, तो अभी मैं क्या करता हूँ, जो मेरा कंपास है वह वन के ऊपर रखता हूँ और टू जितना डिस्टेंस उसके ऊपर मैं भरूंगा। कितना डिस्टेंस गाइस, टू जितना डिस्टेंस, देख लीजिए एक पर रखा हूँ तो टू जितना डिस्टेंस के ऊपर भरना है। फिर क्या करूँगा, यहाँ पे वन के ऊपर रखूंगा और एक ऐसा मार्क करके लूंगा। बहुत सिंपल चीज़ है, समझ में आई, ठीक है। तो अभी इसका नेमिंग क्या हो जाएगा गाइस, अभी मैंने एक से लेके दो लिया तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा गाइस, ऑटोमेटिक टू हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करते हैं, फिर से देख लीजिए एक दो और एक चार कभी भी सिमिलर नहीं है, कभी भी समान नहीं है, उसका जो माप है वो कम ज़्यादा होता है, तो इसलिए मैं डायरेक्टली नहीं ले रहा हूँ। प्रोटेक्ट अपना ये जो मेरे पास कंपास है उसकी मदद से ही मैं गिन के यहाँ पे ले रहा हूँ। आप भी ऐसी गलती मत करना कि आपको लगेगा कि एक दो और एक चार सेम है, ऐसा नहीं है। तो चलिए फिर नेक्स्ट स्टेप करते हैं। मैं फिर से एक के ऊपर रखूंगा और चार इतना डिस्टेंस लूंगा, देख लीजिए थोड़ा कम हो गया, चार चार के ऊपर रखूंगा और फिर से यही यहाँ पे ट्रांसफॉर्म करूंगा। यहाँ पे भी मुझे एक पॉइंट मिल गया जिसका नेम मैं रखने वाला हूँ यहाँ पे एक दो हो गया गाइस, अभी रखूंगा इसका एक चार। ये समझ में आ गया, बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर कुछ नहीं करना है, खाली आपको क्या लेना है, पॉइंट को ट्रांसफॉर्म करके लेना है, ठीक है। अभी क्या करना है आपको, तीन पॉइंट हो गया, one two three one two four हो गया, अभी थर्ड वाला पॉइंट लेना है। तो मैं क्या करूंगा, अभी थर्ड वाला पॉइंट किसके बाद आने वाला है, फोर के बाद थ्री है यहाँ पे और टू के बाद भी थ्री है। तो चलिए फिर टू से यहाँ पे मैं डिस्टेंस भरूंगा, ठीक है। अभी एक का काम हो गया है, अभी टू से डिस्टेंस भरूंगा, थ्री जितना डिस्टेंस के ऊपर भरना है मुझे, और वही देख लीजिए, और वही डिस्टेंस में अभी ये टू के ऊपर रखूंगा। समझ में आ रहा है क्या, यहाँ पे एक ऐसा मार्क कर लूंगा कंपास की मदद से। तो अभी क्या हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप के अंदर, ये हो गया, ये हो गया पूरा। उसके बाद चार से चालू करूंगा, यहाँ पे चार है तो मुझे चार से तीन इतना डिस्टेंस कंपास के अंदर लेना है। तो चलिए फिर चार से तीन इतना डिस्टेंस कंपास के ऊपर ले रहा हूं मैं, देख लीजिए कम ज़्यादा हो रहा है, सिमिलर नहीं है, तो फिर मैं क्या करूँगा, चार पे रखूँगा और यहाँ पे ऐसा एक मार्क कर दूंगा। तो मुझे जो इंटरसेक्शन मिला, मुझे जो यहाँ पे इंटरसेक्शन मिला उसका नाम क्या हो जाएगा, वन टू है आपके पास, फोर है, तो उसका नाम मिल जाएगा मुझे डायरेक्टली तीन। तो चलिए मैंने थ्री डी में, ये क्या था टू डी में था, अभी इसको मैंने थ्री डी में क्या कर दिया, मेरा जो पॉइंट है वन टू थ्री फोर इसको थ्री डी में रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। तो चलिए इसको मैं आपको डायरेक्टली ज्वाइन करके दिखाता हूँ, ठीक है, कि कैसे ये ज्वाइन करके आपको दिखेगा। तो चलिए फिर डायरेक्टली आपको ज्वाइन करके दिखाता हूँ। देख लीजिएगा, थोड़ा जूम करके आपको दिखाऊंगा, आपको समझ में आ जाएगा मैंने क्या किया है यहाँ पे। देख लीजिए गाइस, ज्वाइन करके आपको मैंने यहाँ पे दिखा दिया। तो देख लीजिए ज्वाइन कर दिया मैंने सब वन टू थ्री फोर। थोड़ा डार्क ले रहा हूँ मैं because आपको दिखाई दे वीडियो है तो आपको एग्जाम के अंदर ये पूरा का पूरा लाइट लेना है, because इसके ऊपर आपको जो विजिबल पार्ट है और नॉन विजिबल पार्ट है उसको दिखाना पड़ेगा, इसलिए आप एग्जाम के अंदर लाइटली ही ये बॉक्स बनाना, ठीक है। तो चलिए ये ऐसा दिखेगा, अगर मैं एक दो तीन चार ज्वाइन करूंगा थ्री डी के अंदर, टू डी से थ्री डी में कन्वर्ट करने के बाद ये ऐसे दिखेगा। अभी नेक्स्ट स्टेप क्या है, चलिए अभी नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव करते हैं गाइस। इसको जूम आउट होता है थोड़ा सा मैं, सो आपको पूरा का पूरा दिख सके कि क्या मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। तो देख लीजिए गाइस, यहाँ पे जूम आउट हो गया मैं। तो जूम आउट के बाद अभी जो नेक्स्ट जो पॉइंट है अभी उनको यहाँ पे मैंने मुझको रखना है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो अभी क्या करता है, अभी कॉर्नर तो यहाँ पे मैंने रख, रख लिया है। अभी बारी है जो A B C D E F G है, जो एक्चुअल ऑक्टागन के जो you know that type of arms है, साइड्स है, वो यहाँ पे एक्चुअल में आपको प्रोट्रेट, प्रोट्रेट करना है, यहाँ पे आपको ड्रॉ करने हैं। तो उसके लिए फिर से मैं यूज़ करूँगा जो अपना कंपास है, उस कंपास का यूज़ करूँगा गाइज। चलिए फिर स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं। अभी देख लीजिए एक और दो के बीच में मैं देखूंगा, यहाँ पे एक और दो की बात करूंगा, फिर दो और तीन की करूंगा, और तीन और चार की करूंगा, फिर चार और एक की करूंगा। तो एक और दो के बीच में क्या क्या मिल रहा है मुझे, डी और एफ मिल रहा है। तो यही पॉइंट मैं एज it is यहाँ पे ये जो कंपास इसकी मदद पे यहाँ पे ड्रॉ करूंगा। तो चलिए एक पे रखता हूँ, वही स्टेप है, वही बार बार आपको करना है। एक पे रखता हूँ, डी जितना डिस्टेंस रखता हूँ, तो यहाँ पे फिर से मैं एक पे रखूँगा, डी जितना डिस्टेंस यहाँ पे भरूंगा, तो ये जो मुझे पॉइंट मिला उसको मैं नेम दे दूंगा एक के बाद डी। भी सिमिलरली और एक बात है, वन और डी और एफ और टू ये सेम डिस्टेंस नहीं है, तो फिर से मैं क्या करूँगा, टू पे रखूँगा और देख लीजिए थोड़ा कम ज़्यादा हो रहा है, एफ इतना डिस्टेंस लूँगा उसके अंदर और टू पे यहाँ पे फिर से रखूँगा और एफ इतना डिस्टेंस लेने के बाद यहाँ पे क्या करूँगा, एक मार्क कर दूंगा, तो मुझे मिलेगा यहाँ पे एफ।
बराबर है। एक के पास क्या है, एक के नज़दीक है डी, तो यहाँ पे भी एक के नज़दीक मैंने डी लिया। दो के नज़दीक क्या है गाइस, एफ है, तो दो के नज़दीक मैंने यहाँ पे एफ को क्या कर दिया, ड्रॉ कर दिया। अभी एक और चार के बीच में देखते हैं, ठीक है। एक और चार के बीच में क्या है, एक के पास बी है और चार के पास क्या है, ए है। तो चलिए सेम मेथड से इनको भी इसके ऊपर ले लेंगे, थ्री डी के ऊपर। तो क्या करूँगा मैं, एक के ऊपर रखूँगा और बी जितना यहाँ पे डिस्टेंस भरूंगा, देख लीजिए बी इतना डिस्टेंस भर लिया, ये आ गया। वही डिस्टेंस एज it is रख के मैं यहाँ पे एक के ऊपर रखूँगा और यहाँ पे क्या करूँगा, एक मार्क करूँगा। तो मुझे यहाँ पे क्या मिल जाएगा, एक के पास क्या है गाइस, बी है, तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा मेरा बहुत ही खूबसूरत बी। अभी उसके बाद मैं जाऊँगा फोर के पास और ए इतना अंतर उसके अंदर भरूंगा बाय यूजिंग this compass, ठीक है। यहाँ पे रखूँगा तो देख लीजिए थोड़ा सा कम ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा कम ज़्यादा सिमिलर नहीं होता है, सारखा नहीं है ये। सो चार के ऊपर रखूँगा तो देख लीजिए यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया। तो चार के पास क्या है गाइस, देख लीजिए फटाफट, चार के पास क्या है आप बताओ मुझे, ए है, करेक्ट है। अभी ऐसे ही मैं चार और तीन के बीच में जाऊंगा, यहाँ पे चार है यहाँ पे तीन है, इसके बीच में क्या होने वाला है मैं आपको ये बताऊंगा। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं, चार पे रखते हैं, फटाफट करते हैं। अभी चार पे रखते हैं, सी इतना डिस्टेंस लेते हैं, तो यहाँ पे भी चार पे रखूँगा, सी इतना डिस्टेंस ले लूँगा, तो मुझे यहाँ पे क्या मिल जाएगा गाइस, चार के पास क्या है, सी है, तो मुझे ये सी पॉइंट मिल जाएगा। तो फिर मैं क्या करूँगा, थ्री के पास लेके जाऊँगा, ई इतना डिस्टेंस उसके ऊपर लूँगा, तो यहाँ पे फिर से मैं थ्री के पास रखूँगा, जहाँ पे रखा था वहाँ पे, जहाँ पे प्रीवियस में रखा था वही यहाँ पे रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे रख लिया मैंने, तो मुझे मार्क मिला, ये मिल गया मुझे ई पॉइंट। समझ में आ गई बात। अभी बचा है खाली दो और तीन के बीच में कौन से कौन से पॉइंट है वो अभी आपको यहाँ पे फिलअप करने हैं। तो क्या करूँगा मैं, दो के ऊपर फिर से रखूँगा, जी इतना डिस्टेंस उसके ऊपर लूँगा, कंपास के अंदर लूँगा, तो वही जो मेरा आर्म था, आयन वाला आर्म, दो के ऊपर रखूंगा एज it is और ये डिस्टेंस इसके ऊपर भरूंगा। तो उसका नाम क्या आ जाएगा गाइस, डायरेक्टली जी आ जाएगा। और उसके बाद फिर से मैं क्या करूँगा, थ्री के ऊपर रखूँगा और एच देख लीजिए कम हो गया, एच इतना डिस्टेंस इसके ऊपर भरूंगा, तो वही डिस्टेंस क्या पे रखा था मैंने, मेरा जो है आयन वाला टोक, जो लोखंडी टोक है किसके ऊपर रखा था, थ्री के ऊपर, और पेंसिल किसके ऊपर रखी थी, एच के ऊपर। तो यहाँ पे थ्री, चलो गाइस अभी लेते हैं, यहाँ पे एक बचा है आपका, थ्री के बाद क्या है यहाँ पे एच है, तो वही करूँगा स्टेप, यहाँ पे एच ले लूँगा थ्री के बाद और वो स्टेप यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करूँगा। इसके नेम क्या आ जाएगा फिर, दो, दो और तीन के बीच में क्या है फिर जी के बाद बच गया आपका एच। तो चलिए अभी नेक्स्ट स्टेप सबसे इम्पॉर्टेंट है। अभी क्या करना है आपको, किसी भी एक पॉइंट से, तो मैं फोर पॉइंट से एक परपेंडिकुलर 90 डिग्री के अंदर एक लाइन खींच लूँगा, मतलब खड़ा लाइन खींचना है आपको, ठीक है। 90 डिग्री रख सकते हो, रोलर स्केल इसके ऊपर रख के भी ला सकते हो। तो चलिए फिर मैं डायरेक्टली यहाँ पे ले लेता हूँ, एकदम यहाँ पे एक लाइन खींचना है, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन खींचना है। तो अभी इस लाइन के ऊपर ये क्या हो गई, अभी हाइट हो गई गाइस। हाइट क्या होती है, 90 डिग्री के अंदर ही आप हाइट लेते हो, ठीक है। तो अभी हाइट क्या लेनी है आपको, 70 एम एम था, मतलब 7 सेंटीमीटर लेनी है। तो इस पॉइंट के ऊपर मैं क्या करूँगा, अभी 7 सेंटीमीटर यहाँ से एक डिस्टेंस ले लूँगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये पॉइंट के ऊपर आपको क्या लेना है, 7 सेंटीमीटर डिस्टेंस लेना है, ठीक है। सो, ये क्या हो जाएगा, अभी ये 4 है तो अभी इसको ले लेंगे आप 4 डैश। अभी जबकि जब भी कभी ये ऊपर वाला नीचे बनाना है आपको, आपको क्या बनाना है, यहाँ पे प्रिज्म बनाना है। तो नीचे वाला पार्ट हो गया, अभी ऊपर वाला पार्ट जब भी मैं लिखूंगा तो सब डैश में लिखूंगा। सिमिलर यही जो थिंग यहाँ पे बनाया है वही आपको ऊपर वाले बनाने के बाद उसको ज्वाइन करना होता है। यही संक्षिप्त में आपको इसको बताना चाहिए, तो यही होता है आपका octagonal prism. तो चलिए फिर आपको पूरा मैं इस पहले 4 से निकाला, फिर 1 से निकाला है ऑलरेडी, 3 से 2 से निकालने के बाद ये जो हाइट है 70, इसका एक पर्टिकुलर बॉक्स निकालूंगा, उस बॉक्स के अंदर जो मेरा प्रिज्म है वो फिट हो जाएगा। तो चलिए आपको डायरेक्टली मैं वहाँ पे लेके चलता हूँ और ज्वाइन करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे बॉक्स बना दिया है। अभी बॉक्स को नेमिंग करता हूँ। यहाँ पे एक है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक डैश आएगा। यहाँ पे 3 है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 3 डैश आ जाएगा ऑटोमेटिकली। यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे आ जाएगा 2 डैश, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे मैंने बना दी। अभी क्या करना है, यही जो पॉइंट है ए बी डी एफ वही एज it is आपको डैश के फॉर्म में ये जो 1 डैश 2 डैश के बीच में ट्रांसफ़र करना है, 2 डैश 3 डैश के बीच में इसको ट्रांसफ़र करना है, 3 डैश 4 डैश के बीच में आपको जो जो पॉइंट दिख रहे हैं नीचे वो ट्रांसफ़र करते जाना है। You can use roller scale, roller scale ही आपको यूज़ करना है, फटाफट आपका ये सब काम हो जाएगा। चलिए डायरेक्टली आपको दिखाऊंगा पूरा ये फिनिश करने के बाद कैसे दिखेगा, ठीक है। देख लीजिए गाइस, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, अभी पॉइंट ले लिया, ठीक है। क्या किया मैंने बेसिकली, ये जो पॉइंट है इसको रोलर स्केल की मदद से ट्रांसफर किया। यहाँ पे ये है चार और चार, चार और एक के बीच में क्या आएगा, इस ए बी है तो उसको ही रोलर स्केल ऐसा पकड़ाया मैंने, इसको पैरेलल लिया, वही चीज़ ऐसा पकड़ के यहाँ पे ए है तो यहाँ पे मुझे ए डैश मिल गया, वही चीज़ सामने लेके गया बी के पास, यहाँ पे बी है तो मुझे यहाँ पे क्या मिला गाइस, बी डैश मिला। तो ऐसे ही करके मैंने बाकी जो पूरा पॉइंट है उसको बनाया है, ठीक है। फिर मैं गया फिर से 1 और 2 के बीच में क्या आ गया, डी एफ है, तो उसके बाद ऊपर, ऊपर क्या था, 1 डैश 2 डैश था, तो रोलर स्केल लिया मैंने, रोलर स्केल लेना है आपको, डी के पास लेके जाना है और ऊपर आपको मार्क करना है 1 और 2 के 2 डैश के बीच में, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे डी है तो यहाँ पे मिलेगा आपको डी डैश। वही थिंग आपको नेक्स्ट करनी है, एफ के पास लेके जाना है और एफ के पास एफ डैश के पास आपको क्या करना है, मार्क करना है। तो 2 के बाद 2 डैश के बाद क्या आएगा, एफ डैश आएगा।
ऐसा मैंने पूरा कर दिया है। फिर गया मैं चार और तीन के बीच में, चार और तीन के बीच में ग्राउंड लेवल पे क्या है गाइस, सी ई है। तो मैं क्या करूँगा फिर फोर डैश और थ्री डैश लिया था, उसके बीच में देख लीजिए यहाँ पे सी डैश और ई डैश लिया है। तो ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो अभी होता है, अभी बचता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, अभी करना है आपको मार्किंग, बराबर है। ये वर्क का ऊपर का प्लेन हो गया, डाउन वाला प्लेन हो गया, उसके ऊपर मैंने alphabet as it is copy paste किया है ये डायग्राम से, सो आपको समझ में आया है। तो अभी करना है आपको दिखाना है इसके अंदर कि अभी डार्क जो विजिबल पार्ट है वो कौन सा है, ऑक्टागोन के अंदर आएगा, प्रिज्म के अंदर, और जो नॉन विजिबल पार्ट है वो कहाँ पे दिखेगा। बस खाली अभी आपको इस पे ही स्टडी करना है। I hope आपको ये पॉइंट लेना आ गया रहेगा गाइस, ठीक है। रिवाइंड करके देखना, ठीक है, या तो फिर मैं बैक फिर से एक बार एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीडियो, मतलब यही वीडियो के अंदर नेक्स्ट जब एक्सप्लेन करूँगा तब वो भी चीज़ यहाँ पे फिर से एक्सप्लेन होगी, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए फिर ड्रॉ करके देखते हैं। अभी क्या करना है मुझे, जो पार्ट मुझे दिख रहा है उसको मैं क्या करूँगा, सबसे बड़ी बात है उसको मैं क्या करूँगा गाइस, डार्क से करूँगा, और जो पार्ट मुझे नहीं दिख रहा है तो मैं उसको क्या करूँगा, डॉटेड लाइन से ड्रॉ करूँगा। ये बेसिक फंडा है। तो चलिए फिर आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा मैं ब्लैक मार्कर से कौन सा पार्ट आपको विजिबल होगा और कौन सा पार्ट आपको नॉन विजिबल होगा। तो चलिए फिर आपको डायरेक्टली ड्रॉ करके दिखाता हूँ मैं। ये गाइस ये हो गया ऑक्टागन का, octagonal prism का पहला, पहला एक साइड, ठीक है। मैंने क्या किया, ए को ए डैश के साथ ज्वाइन किया, बी को बी डैश के साथ ज्वाइन किया, देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे डैश था, और एक साइड बना लिया। ऐसे ही आपको आठ साइड बनाना है, उसके ही साथ साथ आपको शेडेड रीजन जो आपको विजिबल है वो बनाते जाना है, और जो नॉन विजिबल है वो डॉटेड लाइन से बनाते हुए जाना है। तो पहले क्या हो जाएगा, ये पार्ट दिखेगा मुझे, यहाँ का पार्ट भी दिखेगा और यहाँ का पार्ट भी दिखेगा। तो चलिए जो पार्ट मुझे विजिबल है आंखों से मैं उसको पहले डार्क से करता हूँ, फिर नॉन विजिबल पार्ट को डॉटेड से करके आपको दिखाऊंगा। चलो डायरेक्टली मिलता हूँ फिर ज्वाइन करने के बाद। चलिए फिर ये दो पार्ट मैंने कर दिया, ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया। अभी कितना करना है आपको, छह पार्ट बनाना है। अभी ये भी विजिबल रहेगा गाइस, ये भी मैं क्या कर लूंगा यहाँ पे अभी ज्वाइन कर लूंगा। एफ को एफ डैश के साथ डार्क लाइन से ज्वाइन करना है, तो डार्क लाइन से ज्वाइन हो गया, समझ में आ गया। अभी क्या करना है, नेक्स्ट पार्ट, ऊपर वाला जो ऑक्टागन है वो विजिबल रहेगा, बराबर है। जब मैं किसी चीज को देखूंगा ऊपर से तो विजिबल रहेगा, तो मैं पहले ऊपर वाला जो ऑक्टागन है उसको डार्क से कर लेता हूँ पहले, because वो विजिबल दिखेगा मुझे। तो चलिए फिर इसको डार्क से कर लेता हूँ, इसको डार्क में हो गया। उसके बाद ये जो एच है ये भी मुझे डार्क में दिखेगा, बराबर है, और ये भी मुझे विजिबल रहेगा हंड्रेड परसेंट, उसको भी डार्क में करूँगा और इसको भी डार्क में करूँगा। ये हो गया मेरा डार्क, जो मुझे दिख रहा था वो शेडेड रीजन अभी होने वाला है। तो चलिए ये भी डार्क हो जाएगा गाइज यहाँ का पार्ट। तो मैंने अभी जो जो चीज़ें मुझे डार्क दिखी वो वो चीज़ें मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर ली। अभी बाकी बचता है मेरा लास्ट नॉन विजिबल पार्ट। देख लीजिए अभी ये ई डैश और ई है, ये विजिबल है क्या गाइज? तो नहीं है। तो ई डैश और ई को मैं करता हूँ डॉटेड से ज्वाइन। अभी क्या करूँगा, हल्का सा डॉटेड लाइन लूँगा, आपको पता है डॉटेड लाइन ये विजिबल नहीं है, इसको डॉटेड में कर लूँगा, बराबर है। फिर सी ई दिख रहा है क्या मुझे, वो साइड में है, तो उसको भी मैं क्या कर लूँगा गाइस, डॉटेड में कर लूँगा। यहाँ पे सी ई को डॉटेड में ज्वाइन कर लिया। उसके बाद क्या है देख लीजिए ई एच, ये तो इसके ऊपर ओवरलैप हो गया, हो गया तो वो करने की ज़रूरत नहीं है, ओवरलैप हो गया डायरेक्टली, सो उसके अंदर वो आ जाएगा। तो फिर भी अगर मैं करने की कोशिश करूँगा तो थोड़ा सा ओवरलैप बच जाएगा यहाँ पे, ये मुझे यहाँ पे ऐसा मिल जाएगा। सही में आ गया। अभी बचता है एच, एच डैश, सॉरी इधर डैश लिखना भूल गया था मैं। ए हो गया अपना एच डैश, एच और एच डैश क्या है, विजिबल है क्या, नहीं है, तो क्या है डॉटेड है, तो उसको मैं इधर डॉटेड से कर लूँगा। अभी बचा कुचा पार्ट क्या है गाइस मेरा, ये वाला। अभी इसको मैं क्या करूँगा, डॉटेड से ज्वाइन कर लूँगा। एच और जी क्या है वो साइड के अंदर आएगा तो मुझे नहीं दिखेगा, तो मैं इसको क्या कर लूँगा गाइस, डॉटेड से उसको यहाँ पे शो कर दूंगा। तो चलिए मैं इसको करता हूँ डॉटेड से शो। तो ये हो गया मेरा octagonal prism. जो पार्ट विजिबल दिख रहा था वो पार्ट मैंने विजिबल लिया है, जो पार्ट मुझे नेक्ड आई से नहीं दिख रहा था तो मैंने क्या कर दिया वहाँ पे उसको नॉन विजिबल के कैटेगरी में डाल के उसको यहाँ पे लिख लिया। देख लीजिए पहला पार्ट है, दूसरा हो गया, गिनती गिनती शुरू करते हैं अभी, ये हो गया तीसरा, बराबर है, ये हो गया गाइस चौथा, ये हो गया पांचवा। अभी बचा क्या है देख लीजिए, एक और बचा है सी और सी डैश, इसको भी मैं क्या करूँगा गाइस डॉटेड से यहाँ पे अटैच कर दूंगा। सो मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ पे और एक पार्ट मिल जाएगा। सही में आ गया। और यहाँ पे और बचा है ए सी, ए सी दिख रहा है क्या मुझे, नहीं, तो मैं उसको भी क्या कर दूंगा यहाँ पे डॉटेड कर दूंगा। तो देख लीजिएगा इस क्या क्या बचा है, ये हो गया चार पाँच छः के बाद ये हो गया सात, और सात के बाद ये यहाँ पे आठ हो गया। समझ में आ गया। ये हो गया आपका ऑक्टागन, देख लीजिए वन टू, ठीक है, थ्री फोर फाइव, ये हो गया आपका five six seven और बाद में हो गया आपका ये एट। तो ये हो गया आपका प्रॉपरली ऑक्टागन ड्रॉ करके। तो उसके बाद और देख लीजिए एक पार्ट और बचा है क्या, यहाँ पे क्या कर सकता हूँ मैं, यहाँ पे एक और ओवरलैप हो गया, सो ये हो गया टोटल एट पार्ट। समझ में आ गया। तो देख लीजिए एक पार्ट ये हो गया, दूसरा पार्ट ये हो गया, उसका साइड हो गया, तीसरा साइड ये हो गया, चौथा साइड यहाँ पे आ गया, पांचवा साइड, छठा, सातवां और यहाँ पे हो गया एक आठवां। तो चलिए गाइज ये हो गया आपका प्रॉपर वीडियो। इसके ऊपर आप देख लो, सबसे हार्ड है ये शेडेड रीजन दिखाने के लिए। तो आप पहले फिर से अपने मन से करो, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे किधर क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देख लो ये ओवरलैप हो रहा है कि नहीं हो रहा है, देख ले तो पहले। अगर हो रहा है नहीं हो रहा है तो मैं इसको डॉटेड से कर सकता हूँ, डजेंट मैटर। अगर ओवरलैप हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो रहा है तो आप इसको भी डॉटेड से कर सकते हो। तो टोटल मेरा ऑक्टागन यहाँ पे रेडी हो गया, बराबर है। आप पार्ट गिन के देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए that's a wrap on this video. I hope guys आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट सबसे टेक्निकल वाला वीडियो समझ में आया रहेगा। अगर आपको ऐसे ही कुछ टेक्निकल वीडियो चाहिए जिसके अंदर नॉलेज हो, जिसके अंदर प्रॉपरली एक्सप्लेनेशन आपको पसंद है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखो और जिसको डेस्परेटली वीडियो की ज़रूरत है उसके साथ क्या करो गाइस, शेयर करो। चलिए then that's a wrap on this video. Side गिन के ले लेना, अगर मेरे में कुछ गलती हो गया तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। अगर कुछ बात आपको समझ में नहीं आ रही है तो आपको ये समझ में क्या नहीं आया है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसके ऊपर ज़रूर ही नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, see you.